Hello friends, welcome to back my YouTube channel. आप आज देख सकते हैं, आप फाइनली एग्जाम 2021 आपका हाफ ईयरली जो एग्जाम है उसका फाइनली पेपर आ ही चुका है। आप देख सकते हैं जो फाइनल पेपर था वो मतलब रियल पेपर है जो आ चुका है। जो आपका सब्जेक्ट है वो इंग्लिश का जनरल का है। आपको 80 अंक का पूर्णांक दिया जाएगा। आपके इस प्रकार से क्वेश्चन आपको 3 घंटे दिए जाएंगे। तो जो हमारा सेक्शन ए है मतलब आपको रीडिंग करना मतलब पढ़ना है और उसके आंसर देना है। तो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, read the passage carefully and answer the question given below. तो आपको इसमें से आपको करना है, तो आपको पैसेज पढ़ लेना है। और फिर जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, तो फर्स्ट क्वेश्चन है जो what king of human Gandhi's mother was, तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन ये हो जाएगा। फिर जो सेकंड क्वेश्चन है, what how did Gandhi ji mother make. फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did Gandhi ji learn for his mother. फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं, अगर आपको इसकी आंसर शीट चाहिए तो हम आपको नेक्स्ट पार्ट में दे देंगे। अभी रियल पेपर अभी लॉन्च हुआ है दोस्तों। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Gandhi ji mother was visited the temple daily after with, तो इसका फर्स्ट है हस्बैंड। फिर जो नेक्स्ट है हर सन, तो आपको पता ही होगा हस्बैंड। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइंड आउट द वर्ड, आपको ये पढ़कर आपको इसका आंसर दे देना है। तो मैं आपको कहना चाहूँगा दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब एवं कमेंट जरूर कीजिएगा। मैं आपको आपके लिए बहुत मेहनत कर रहा हूँ, आप प्लीज़ हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, read the passage carefully and answer the, आपको पैसेज पढ़कर इसका आंसर देना है जो नीचे क्वेश्चन दिए हुए हैं। तो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, what did the window to the windows, तो what did the wind do the windows, तो आपको बताना है किस तरफ विंडो खुलता है। तो आपको पता है कि विंडो इज द ईस्ट, तो इस शायद इसका आंसर हो सकता है, कंफर्म मेरे को नहीं पता दोस्तों। फिर जो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did the window do the books, तो आपका जो इसका क्वेश्चन आप देख सकते हैं। फिर जो नेक्स्ट है, the poet ask to window to come, तो आपको ये पढ़कर आपको आंसर दे देना है। अब आपको आंसर शीट आपको नेक्स्ट पार्ट में दे देंगे। अगर वीडियो अगर आपको इसकी pdf चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what bring the rain, rain, तो इसका आपको आंसर लिख लेना है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैसेज डैश मीन्स, आपको ये लिख लेना है। फिर हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, read the following passage carefully and make notes and give से आपको इसमें से टाइटल और नोट मेक्स लिखना है, तो आप यहाँ पर लिख लीजिएगा। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेक्शन बी राइटिंग, मतलब आपको लिखना है, तो आपको यहाँ पर high secondary school Rewa write application principal को लिखना है, तो आपको लिख देना है। जो आपका Rahul Kumar Rashmi student in government high secondary school की है। फिर जो आपका अथवा का क्वेश्चन आएगा, आपको लेटर लिखना है, father telling about to your study, आपको स्टडी कैसी चल रही है बताना है फादर को लिखकर, पिताजी को मतलब। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको इनमें से आपको एक टॉपिक पे आपको लेख लिखना है, मतलब ऐसे लिखना है। फिर तो आपको प-, फर्स्ट जो है importance of gain and support, and फिर जो नेक्स्ट साइंस एंड ह्यूमन, आपको ये फल लिख लेना। 4 नंबर में जो फोर्थ में है माई हॉबी का, फिर आप कुछ भी लिख सकते हैं। फिर जो हमारा नेक्स्ट रहेगा वो रहेगा राइट ए, राइट ए पैराग्राफ। तो आपको फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा ऑन द फॉलोइंग, आपको टॉपिक लिखना है, तो इंपॉर्टेंट ऑफ ट्रीज हेल्थ, तो आपको ये लिख लेना है। इंपॉर्टेंट ऑफ इंग्लिश, आपको ऐसा ऐसा लिख लेना है। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, look at the following picture है of cutting tree and which, आपको ये लिख लेना है। फिर जो हमारा सेक्शन सी रहेगा उसमें आपको ग्रामर दी जाएगी। तो जो हमारा नेक्स्ट है तो आपको ये फीलिंग आपको इनमें से फाइव ही करना है। तो आपको फर्स्ट है जो ही is अनइन्वेस्टेड प्लेयर, तो आपको इसमें भर लेना है जो भी हो। फिर जो हमारा नेक्स्ट है आई कम इन, तो आपको पता है मैं आई कम इन। तो फिर जो नेक्स्ट है आई हैव फ्रेंड्स, तो आपको पता ही होगा इसका। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वी डू, तो आपको ये पढ़कर लिख लेना है। तो फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप इनको आप पढ़कर अच्छे से आप इसको आंसर दे सकते हैं। अगर इस, हम इसकी आंसर शीट का हम नेक्स्ट पार्ट में आपको बताएंगे इनके आंसर। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा आई डोंट हैव कंपनीज, आपको ये पढ़कर लिख लेना है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको यहाँ देख सकते हैं। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो मैं दोस्तों आपको ये कहना चाहूँगा वीडियो को आप लाइक सब्सक्राइब एवं कमेंट कीजिए ताकि हमको इसी तरह सपोर्ट मिले तो हम आपको रियल पेपर लाते रहें। फिर जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा डू एट डायरेक्टर, आपको एनी फाइव करना है। तो आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन आएगा she does her duty well, तो आपको इसको चेंज इनटू निगेटिव करना है, तो आपको कर देना है she, she does not do her duty well. फिर आपको जो नेक्स्ट है आपको इसमें से सेंटेंस को फिट करना है, तो आप कर लीजिएगा। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टडी रीमा, आप मेकिंग, आपको इसको मेक निगेटिव करना है, तो आपका हो जाएगा। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको ये पढ़ लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो हमारा ही फॉट ब्रेफली, आपको चेंज इनटू इंट्रोगेटिव में करना है, मतलब कि प्रश्नवाचक में। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको सॉरी दोस्तों कंफर्म नहीं है, फिर आपको पढ़कर कर लेना है। द दे प्ले फुटबॉल, आपको इसमें प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में करना है, तो इसका हो जाएगा दे प्ले प्लेइंग, ऐसा कुछ हो जाएगा। फिर जो नेक्स्ट है आपको जो नेक्स्ट क्वेश्चन है one of the boys take tea her daily, आपको करेक्ट सेंटेंस लिखना है। फिर जो हमारा नेक्स्ट सेक्शन डी है, आप सेक्शन डी की ओर हमें जो है आपको ये लिख लेना है answer of the question, answer आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे उनको करना है। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है who read the letter sent by Lencho, Lencho को आपको लिखने है। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो to whom this Lencho write a letter, आपको लेंचो किसके लिए पत्र लिखता है। फिर आपको जो नेक्स्ट क्वेश्चन है because the first blank, आपको ये पढ़कर आपको आंसर लिख लेना है। फिर हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, जो हमारा next question what did the Lencho think of the poet of his employ wells, आपको ये लिख कर अच्छे से इसका आंसर दे देना है। आपको जल्दी से इसको तैयार कर लीजिए क्योंकि आप अर्धवार्षिक परीक्षा कल होने वाली है, तो आप अच्छे से कल आपको जो डेट हो वही आएगी। फिर जो हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन बताने जा रहे हैं what crop did Lencho sow, तो आपको इसका कर लेना। फिर जो नेक्स्ट है व्हाट इज द ऐसी, तो आपको ये पढ़कर अच्छे से आंसर आपको तैयार कर लेना है। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा रीड द फ्लोइंग, आपको ये थोड़ा सा रीड द फ्लोइंग को extract carefully and answer the question below, तो आपको ये पढ़कर अच्छे से इसको तैयार कर लेना है। फिर जो हमारे इसके रिलेटेड आपको जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो वो फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा how did the post master, फिर आपको ये राइट लेटर, तो आपको इस तरह से पूछा जाएगा तो आपको लिख लेना है। तो post master asked money form, तो आपके लिए ऑप्शन दिए गए हैं, आपको भर लेना है। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको देख सकते हैं क्वेश्चन क्रमांक ग्यारह, तो आपका जो आंसर द एनी फाइव, मतलब आपको पाँच, इनमें से पांच का आंसर देना है। तो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है what did the Lencho hope for, तो फिर जो ने-, नेक्स्ट क्वेश्चन है हु रीड द लेटर, आपको लेटर लिखना है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है can you How tenth में फिर अफ्रीका, तो आपको ये सब लिख लेना है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है what means मेडले, तो आपको ये पढ़ लेना है। फिर आप इस तरह, इस तरह आपको पढ़कर इनके आंसर लिख लेना है। आप इनके स्क्रीनशॉट मारकर भी देख सकते हैं अच्छे से। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, next question answer the following question, answer the following question in about thirty words any four, आपको एनी टू आंसर दोस्तों एनी टू करना है। आपको चार नंबर इसमें दिए जाएंगे, आप इसको पढ़ लीजिएगा। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वेयर वाज, आपको ये पढ़कर अच्छे से आंसर इसके लिख लेना है आपको। फिर जो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा answer the following question in about तीस वर्ड लिखना है आपको, एनी टू करना है, मतलब आपको दो ही करना है इनमें से प्रश्नों को। तो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है who the teach की इन द लेसन ए, तो आपको सर पढ़ लेना है अच्छे से, क्योंकि अभी पेपर आया बनाने में थोड़ा टाइम भी लगता है दोस्तों, और टाइम आपके पास बहुत कम है, इसलिए मैं आपको जल्दी जल्दी प्रश्नों को दिखा दे रहा हूँ। आप अच्छे से इनको नोट करके तैयार कर लीजिए। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा answer the following question in about पचहत्तर वर्ड, आपको पचहत्तर वर्ड करना है, एनी टू करना है। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है who did the run change, what happens to Lencho fails, आपको वीडियो बड़ा हो रहा है इसलिए आप ये प्रश्न देखकर आप पढ़ लीजिएगा और इसके आंसर अच्छे से नोट कर लीजिएगा, क्योंकि यही आने वाला है पेपर में। What do the crow and hemlock present, जो आपको ये पढ़कर अच्छे से आंसर लिख लेना है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको ये कर लेना है। फिर आपको जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया जाएगा तो वो आपको लिखना है कीप एंड प्रेजेंट गेस्ट। फिर जो है तो आपको हैप्पी एंड होम के बारे में लिखना है, तो आप इसका अच्छे से पढ़कर आप लिख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे Sukhendra youtube army चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो की नेक्स्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe and press the bell icon, bell icon जरूर दबाएं। इसी तरह की वीडियो हम आप डेली लेकर आते रहते हैं। आप चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।